हम लोग अक्सर अपने पेन ड्राइव को, memory card को या फिर हार्ड ड्राइव को फॉर्मेट करते हैं, बट क्या आपने कभी सोचा है कि हम लोग फॉर्मेट करते समय जो ऑप्शंस को select करते हैं वो क्यों select करते हैं? सो फॉर्मेट वाले ऑप्शन में जो आपको file system देखने को मिलता है उसमें FAT32, NTFS या exFAT का क्या मतलब होता है, या फिर allocation unit size क्या होता है, आपको कब क्या select करना चाहिए, या फिर Quick Format हम लोग क्यों select करते हैं। तो अगर आप Quick Format को नहीं select करोगे तब आपका फॉर्मेट में क्या होगा। तो इस वीडियो में मैं इन्हीं सारी चीजों को क्लियरिफाई करने वाला हूं एंड आपको फॉर्मेट से रिलेटेड और भी काफी सारी नई चीजें जानने को मिलेगी। एंड साथ ही मैं फॉर्मेट से रिलेटेड आपको Disk management में भी जाके शो करूंगा कि फॉर्मेट का प्रॉपर मेथड क्या होता है। अगर आपको कभी प्रॉब्लम फेस करने को मिलता है तो उस केस में आप फॉर्मेट किस तरीके से कर सकते हो। सो, किसी भी डिवाइस को फॉर्मेट करने के लिए जो सबसे कॉमन मेथड हम लोग यूज करते हैं वो है फॉर्मेट ऑप्शन। सो, किसी भी डिवाइस को प्लग करने के बाद आपको यहाँ पे राइट क्लिक करने पे यहाँ पे फॉर्मेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बट इस फॉर्मेट वाले ऑप्शन में बहुत सारा ऑप्शंस अवेलेबल होता है। तो सबसे पहले कैपेसिटी, तो आपका पेन ड्राइव या memory card या जो भी डिवाइस आपने लगाया उसका कैपेसिटी को शो करता है। फिर नेक्स्ट आता है file system एंड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो file system में आपको जनरली विंडोज के केस में तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, NTFS, FAT32 या फिर exFAT। सो सबसे पहले ये समझना इंपॉर्टेंट है कि file system क्या होता है। तो file system के कारण ही आपका ड्राइव स्पेसिफाई होता है कि उसमें जो डेटा है वो किस टाइप से स्टोर होने वाला है। तो अलग-अलग file system का अलग-अलग मतलब होता है, बट मैं उतना ज्यादा डिटेल में लेकर नहीं जाऊंगा। तो सबसे कॉमन जो मैं पांच file system के बारे में आपको बताने वाला हूं, तीन ये है जो कि आपको विंडोज के केस में देखने को मिलता है। तो सबसे पहला है FAT32। सो FAT32 जो file system है वो प्रेजेंटली मोस्टली रिमूवेबल डिवाइस में यूज होता है एंड इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉजिटिव साइड भी है कि FAT32 जो file system है वो मोस्ट ऑफ द केसेस में, चाहे वो पुराना विंडोज हो नया हो, जितना भी तरह का डिवाइस होता है वो मैक्सिमम डिवाइस में FAT32 format support होता है। सो that's why अगर सपोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो FAT32 बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। बट FAT32 के साथ एक प्रॉब्लम है, तो उसमें आप इंडिविजुअल फाइल सिर्फ फोर जीबी तक का डाल सकते हो। अगर आप फोर जीबी से ज्यादा डालने की कोशिश करोगे तो वो आपको एरर मैसेज लिखकर दे देगा। सो नेक्स्ट आता है NTFS। तो NTFS विंडोज के केस में सबसे ज्यादा मैक्सिमम यूज होने वाला file system है। सो NTFS जो है एक नया file system है जो कि प्रेजेंटली हम लोग यूज करते हैं। सो इसमें आपको काफी ज्यादा ऑप्शंस भी देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप अगर चाहो तो अपने ड्राइव को इंक्रिप्ट कर सकते हो एंड और भी बहुत सारी चीजें होती है। तो that's why NTFS सबसे ज्यादा प्रीफर किया जाता है। बट इसका जो डाउन साइड है वो ये है, तो अगर आप कोई पुराना डिवाइस या अगर आप सपोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से मल्टीपल डिवाइस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो NTFS definitely suitable option नहीं है, क्योंकि वो आपका ना लिनक्स में सपोर्ट करने वाला है और ना ही आपका मैक ओएस में सपोर्ट करने वाला है। तो मोस्टली अगर आप विंडोज यूज कर रहे हो तो डेफिनेटली आप NTFS के साथ जाओ, बट अगर आप NTFS यूज कर रहे हो तो मैक ओएस में वो सिर्फ रीड करेगा, आप उसे राइट नहीं करा सकते हो जनरल वे में। और भी डिफरेंट डिफरेंट मेथड होता है जिस तरीके से आप इन सारे चीजों को ठीक कर सकते हो। फिर नेक्स्ट आता है exFAT. तो exFAT का जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि FAT32 में जो आपका फोर जीबी का साइज लिमिटेशन था वो आपका exFAT में खत्म हो चुका है। सो आप इसमें कितना भी जीबी तक का इंडिविजुअल फाइल को स्टोर कर सकते हो, but on the other hand इसमें आपका NTFS की तरह प्रॉब्लम भी देखने को नहीं मिलता है। सो दैट्स वाई ये बहुत सारे डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे सपोर्ट कर लेता है, जैसे कि मैक ओएस। बट स्टिल अगर आप लिनक्स में exFAT को यूज करना चाहते हो तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा स्टेप फॉलो करना पड़ेगा, अलग से आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा। सो ये मेन डिफरेंस होता है आपका इन तीन फॉर्मेट में। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपने एक पर्टिकुलर file system को select कर लिया है तो ऐसा नहीं है कि आप उसके साथ स्टिक रहने वाले हो, आप जब भी चाहो उसे फॉर्मेट करके उसका file system को चेंज कर सकते हो। तो अगर आप एक पेन ड्राइव यूज कर रहे हो जो कि आप बहुत ज़्यादा अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे यूज करते हो, डेफिनेटली आप FAT32 के साथ जाओ, मैक्सिमम केसेस में वो आपका हर जगह सपोर्ट करेगा अगर आपका फाइल साइज फोर जीबी से ज़्यादा नहीं है तो। अगर आप कोई एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव यूज कर रहे हो इस तरीके का, तो इन सारे केस में आप exFAT के साथ जा सकते हो या फिर आप NTFS format के साथ जा सकते हो। मैं इस पेन ड्राइव में NTFS को भी यूज करता हूं, तो ऐसा नहीं है कि आप NTFS को पेन ड्राइव में यूज नहीं कर सकते हो, वो आपके यूज पे डिपेंड करता है। बट इन जनरल विंडोज के केस में आप NTFS को यूज करो बिना किसी प्रॉब्लम। तो अगर आपके लिए ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो गया है तो मैं शॉर्टकट में आपको ये बताता हूं कि अगर आप कोई हार्ड ड्राइव या इस तरह की चीज़ों को यूज़ करते हो तो आप NTFS format को select करो। अगर आप पेन ड्राइव को यूज़ करते हो तो FAT32 को select करो, एंड अगर आपको फोर जीबी वाला प्रॉब्लम देखने को मिलता है तो आप exFAT को select करो। तो ये सबसे कॉमन सोल्यूशन है file system के लिए। सो, इन तीन के अलावा मैंने आपको दो और के बारे में बताया। तो जैसे कि ये तीन जो है विंडोज के केस में सबसे ज्यादा यूज होता है, उसी तरह से मैक ओएस में आपका APFS file system को यूज किया जाता है, जो कि है Apple file system. And similarly Linux में आपका और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप का file system होता है, जिसमें से सबसे कॉमन जो file system लिनक्स में यूज होता है वो है EXT4। सो ये सारा था file system के बिहाफ पे। तो नेक्स्ट आते हैं allocation unit size पे। तो गाइज इसको मैं बिल्कुल भी डीपली नहीं लूंगा बिकॉज इससे कंफ्यूजन बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। तो इसके लिए मैं आपको एक वीडियो सजेस्ट करता हूं, इस वीडियो को आप जाके चेकआउट कर लो, आपको पूरा डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा इसके बारे में। सो allocation unit size में अगर मैं बताऊं कि आपको क्या करना चाहिए तो सबसे पहले तो आप उसे डिफॉल्ट पे छोड़ दो। एंड अगर आप डिफॉल्ट के जगह इसका मतलब जानना चाहते हो तो सबसे सिंपलेस्ट भाषा में अगर मैं बोलूं तो तो अगर आपके पास छोटा छोटा बहुत सारा फाइल अवेलेबल है केबी में, बाइट्स में, तो आप छोटा allocation unit size को select करो एंड अगर आपका फाइल बड़ा बड़ा है देन आप बड़े allocation unit size को select करो। ये सबसे कॉमन सॉल्यूशन है। सो, अगर इतने सारे कंफ्यूजन से बचना है तो बाय डिफॉल्ट पे उसे रहने दो, ज्यादा दिमाग मत लगाओ। सो नेक्स्ट आता है सबसे इंपॉर्टेंट बात, Quick Format. तो जब भी हम लोग फॉर्मेट करते हैं तो हम लोग अक्सर उसे Quick Format करते हैं। तो यहाँ पे Quick Format का मतलब क्या होता है? सो गाइज मे बी आपको एक चीज पता होगा कि अगर हम लोग किसी भी फाइल को किसी भी डिवाइस से डिलीट करते हैं या फॉर्मेट करते हैं तो एक्चुअली में वो फॉर्मेट नहीं होता है, वो डिलीट नहीं होता है उस ड्राइव से। सो ये मैंने आपको Data Recovery वाले वीडियो में ऑलरेडी बताया था। तो Data Recovery करना पॉसिबल ही इसीलिए होता है क्योंकि वो फाइल कभी भी डिलीट ही नहीं होता है। तो अगर आप Quick Format को select करते हो तो आपका एक सिर्फ एक नया मेटा डेटा क्रिएट हो जाता है, जिसके बाद आप उसमें दूसरा डेटा को डाल सकते हो। तो पुराना डेटा अभी भी गया नहीं है। तो अगर आप फॉर्मेट कर भी देते हो इस Quick Format को select करके, उसके बाद भी आप अपने डेटा को रिकवर कर सकते हो रिकवरी वाले सॉफ्टवेयर के मदद से। सो अगर आप इस Quick Format को select नहीं करते हो तो इन दैट केस आपका जितना भी डेटा उस डिवाइस में अवेलेबल है वो सारा का सारा प्रॉपरली डिलीट हो जाता है। अगर आप चाहते हो कि आप किसी डेटा को परमानेंटली डिलीट कर दो ताकि वो बाद में रिकवर ही ना हो सके, इन दैट केस आप इस Quick Format वाले ऑप्शन को अनचेक करके फॉर्मेट को प्रेस करो एंड डेफिनेटली आपका इस केस में टाइम बहुत ज्यादा लगने वाला है। एंड ये कितना टाइम लगेगा वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आपका ड्राइव का साइज क्या है। तो अगर मैं इस सिक्सटी फोर जी बी के पेन ड्राइव की बात करूं तो इसे फॉर्मेट होने में करीब आधा घंटा का टाइम लगा होगा मोस्ट प्रोबेबली। अगर आप Quick Format करते हो तो उस केस में आपका तुरंत फॉर्मेट हो जाता है। सो, ये सारा ऑप्शन था फॉर्मेट से रिलेटेड। तो अब मैं आपको ये पेन ड्राइव को फॉर्मेट करके दिखाता हूं। तो सबसे पहले मुझे file system को select करना है, जो कि डिफॉल्ट डेफिनेटली यहाँ पे FAT32 है, बट मैंने अभी NTFS करके रखा हुआ था, तो मैं इसे वापस FAT32 में select कर देता हूं। एंड allocation unit size में मैं इसे बाय डिफॉल्ट पे छोड़ देता हूं। एंड यस, मुझे इसे Quick Format ही करना है, तो बस यहाँ पे Quick Format प्रेस करके देन ओके। तो इस तरह से आप फॉर्मेट कर सकते हो। बट ये सिर्फ एक लौता मेथड नहीं है फॉर्मेट करने का, फॉर्मेट करने का और भी मेथड होता है। सो, अगर आपके डिवाइस में कोई प्रॉब्लम है या अगर आप उसे कुछ डीपली करना चाहते हो तो उस केस में हम लोग Disk management को भी यूज करते हैं। सो Disk management को खोलने के लिए या तो आप स्टार्ट पे राइट क्लिक करके आप यहाँ से Disk management को select कर सकते हो, या फिर यहाँ पे आप सर्च में भी सीधा Disk management टाइप कर सकते हो एंड यहाँ पे ये Disk management का पेज खुल जाएगा। एंड यस, अगर आप इसे रिकॉग्नाइज कर पा रहे हो तो, तो हार्ड ड्राइव का पार्टीशन भी इसी मेथड से होता है। तो यस, हम लोग उसी जगह पर हैं, तो कंफ्यूज मत होना। तो यहाँ पर जो डिस्क 2 है ये है मेरा पेन ड्राइव। तो आप यहाँ पे साइज के अकॉर्डिंग देख सकते हो, यहाँ पे मेरा 29.25 जीबी है। तो ये मेरा पेन ड्राइव है जो कि FAT32 के फॉर्म में प्रेजेंट है। सो, और भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि अगर आपका डिवाइस जो है वहाँ पर शो ही नहीं कर रहा है दिस पीसी में, या अगर आपका और भी कोई प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो सो उन सारे केसेस में आपको यहाँ से उसे फॉर्मेट करना पड़ सकता है। तो यहाँ से फॉर्मेट करने का तरीका सेम है, आपको यहाँ पे इसे select करना है, फिर आपको राइट क्लिक करना है, देन आपको फॉर्मेट पे जाना है, फिर आपको सेम ही ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप नाम चेंज कर सकते हो, फिर आपका file system यहाँ पे अवेलेबल है, फिर आप इसे allocation unit size select करो, फिर आप यहाँ पे Quick Format पे रहने दो एंड बस आप जैसे ही ओके करोगे तो यहाँ से भी ये फॉर्मेट हो जाएगा। सो, इन सब के अपार्ट आपने एक चीज और भी देखा होगा कि बहुत बार लोग फॉर्मेट करने के लिए कमांड प्रॉम्प्ट का भी यूज करते हैं। तो ये स्पेशली उन लोगों के लिए है जिन्हें कंप्यूटर का थोड़ा बहुत आइडिया है, बिकॉज जो नए हैं उन्हें कोई आइडिया नहीं होगा कमांड प्रॉम्प्ट क्या होता है। तो गाइस कमांड प्रॉम्प्ट को भी आप फॉर्मेट करने के लिए यूज कर सकते हो, बट मुझे ऐसा लगता है कि कमांड प्रॉम्प्ट पे जो भी आप फॉर्मेट करते हो जिस मेथड से, वो ही मेथड आपका यहाँ पे भी Disk management में अवेलेबल है। ये ग्राफिकल फॉर्म में है, वो टेक्स्ट फॉर्म में है। तो अगर आपको कमांड प्रॉम्प्ट के बारे में सीखना है तो मैं आपको एक मिनट में बता देता हूँ। तो सबसे पहले आप नीचे यहाँ पे सर्च में cmd टाइप करो, देन आप इसे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर क्लिक करो, देन ये आपका कमांड प्रॉम्प्ट का विंडो खुल जाएगा। फिर यहाँ पे आपको कुछ कोड्स को टाइप करना है, जैसे कि सबसे पहले डिस्क diskpart टाइप करना है जो कि आपका Disk management के लिए यूज होता है। diskpart को खुलने के बाद आपको दूसरा कमांड टाइप करना है लिस्ट डिस्क या फिर लिस्ट वॉल्यूम। तो मैं यहाँ पे लिस्ट डिस्क को यूज करता हूँ। तो यहाँ पे आपका जितना भी डिस्क है, डिस्क 0, डिस्क 1, डिस्क 2, वो आपका यहाँ पे आ चुका है। तो अगर मैं लिस्ट वॉल्यूम को क्लिक करता तो ये सारा आपको यहाँ पे देखने को मिलता। सो मेरा जो पेन ड्राइव है वो है डिस्क 2, तो मुझे यहाँ पे अब डिस्क 2 को select करना है। अब यहाँ पे आपको क्लीन करना है। तो यहाँ पे फिर से ये अनअलोकेटेड स्पेस में आ चुका है। तो अब मुझे यहाँ पे प्राइमरी पार्टीशन को क्रिएट करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको टाइप करना है क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी। सो ये यहाँ पे आपका प्राइमरी पार्टीशन बन चुका है, बट ये अभी तक फॉर्मेट नहीं हुआ है। तो अगर आप इसे खोलने की कोशिश करोगे तो ये आपका पेन ड्राइव अभी भी नहीं खुलेगा। तो इसे खोलने से पहले आपको इसे फॉर्मेट भी करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको जो नेक्स्ट कमांड टाइप करना है वो है format F S equal to, and यहाँ पे आपको अपना file system टाइप देना है। अगर आप NTFS में करना चाहते हो या FAT32 में करना चाहते हो तो वो यहाँ पे आपको लिखना है एंड देन आपको क्विक प्रेस करना है। तो क्विक इसीलिए क्योंकि मुझे यहाँ पे Quick Format करना है। तो ये आपका फॉर्मेट हो जाएगा, आपको जो भी अपना file system चाहिए था एंड जितनी भी सारी चीजें हैं। तो ये आपका कमांड प्रॉम्प्ट एंड ये जो आपका Disk management है, ये दोनों बिल्कुल सेम तरीके से काम करता है। तो वो अपना अपना प्रेफरेंस है कि अगर किसी को कमांड प्रॉम्प्ट अच्छा लगता है तो आप उसे यूज करो, या फिर आपको Disk management अच्छा लगता है आप उसे यूज करो। सो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। स्पेशली मैं file system की बात कर रहा हूँ बिकॉज जिन्हें आइडिया नहीं होता है उन्हें डर लगता है किसी भी file system को select करने में कि अगर मैं इसे select कर दूंगा तो मेरे पेन ड्राइव के साथ क्या हो जाएगा। So that's it. So I hope you like this video. So please don't forget to hit the like button and subscribe to this channel. So see you guys in next video. So तब तक के लिए बाय बाय।